नमस्कार, स्वागत है आपका NE1 NEWS में। दिन भर की बड़ी खबरें लेकर मैं हूं आपके साथ तोहिना। शनिवार को गुजरात विधानसभा चुनाव के पहले दौर का मतदान हुआ। नवासी सीट पर हुए मतदान में लोगों ने सुबह से उत्साहपूर्वक हिस्सा लिया। राजकोट की पश्चिम सीट से चुनाव लड़ रहे मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने भी अपने मताधिकार का प्रयोग किया, तो वहीं gujarat के बीजेपी अध्यक्ष जीतू वघानी ने भी अपना वोट डाला। इसके साथ ही पहले चरण के तमाम उम्मीदवार की किस्मत ईवीएम में कैद हो गई।
gujarat में विधानसभा चुनाव के लिए पहले चरण का मतदान शनिवार को हुआ। सुबह आठ बजे शुरू हुए मतदान में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने घर से निकलकर अपने मताधिकार का उपयोग कर वोट डाले। इस दौरान कई दिग्गजों ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने भी अपने मताधिकार का प्रयोग किया। रूपाणी ने वोटिंग करने से पहले मंदिर में पूजा अर्चना की और उसके बाद परिवार के साथ पहुंचकर मतदान किया। इसके अलावा राज्य के भाजपा अध्यक्ष जीतू वाघाणी ने भी अपना वोट डाला। इनके अलावा कांग्रेस नेता अहमद पटेल और भारतीय क्रिकेटर चेतेश्वर पुजारा भी मतदान करने पहुंचे। विजय रूपाणी के सामने चुनाव लड़ रहे इंद्रनील राजगुरु ने भी अपना मताधिकार का उपयोग किया और लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा मतदान करने की अपील की। पहले चरण में 19 जिलों की उन्यासी सीटों पर 977 उम्मीदवारों का भाग्य ईवीएम में कैद हो गया है। सुबह आठ बजे जब मतदान शुरू हुआ तब कई जगहों पर ईवीएम मशीन बंद होने के मामले सामने आए थे, लेकिन चुनाव आयोग की टीम ने उन्हें ठीक किया और तुरंत ही ईवीएम बदलने की व्यवस्था की। पहले दौर के मतदान में कई दिग्गजों की किस्मत जनता ने ईवीएम में कैद कर दी है, लेकिन जनता ने अपना मत किसके पक्ष में दिया है इसका पता 18 दिसंबर को मतगणना के बाद चलेगा। Bureau report, NE1 NEWS.